हेलो बच्चों, आज के इस क्वेश्चन के अंदर हम एसी चैप्टर का नेक्स्ट एग्जांपल डिस्कस करने वाले हैं। ये एग्जांपल वैसे आपने बुक में देखा होगा, एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, जिन बच्चों को नहीं समझ में आया है वो आज इसे अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हमारे पास में एक बल्ब है जो कि रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह बिहेव करेगा? रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करेगा। और एक कॉइल है, और ये जो कॉइल है it will behave as inductor. Inducting coil होती है ना, तो इंडक्टर की तरह बिहेव करेगी, ठीक है। और उसे आपने किससे कनेक्ट किया है? एसी सोर्स से कनेक्ट किया है। और इस पर्टिकुलर केस में अभी इनिशियली सर्किट इज ऑफ, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा, सर्किट में अभी कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है। अब देखिए वो क्या बोल रहा है, the switch is closed and after some time an iron rod is inserted inside the interior of inductor. Coil के अंदर हम क्या डाल रहे हैं? एक आयरन रॉड को डाल रहे हैं, प्लेस कर रहे हैं। The glow of the light bulb will increase, decrease और नॉट चेंज, आपको ये बताना है। और आप जो भी रीज़न दे रहे हैं उसको आपको जस्टिफाई करना है कि भैया मेरा ये रीज़न है, इस कारण मैंने ये बोला कि ये ग्लो करेगा ज़्यादा या कम करेगा या फिर इसके ग्लो के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। है बहुत सिंपल केस। पहले तो ये समझिए कि ये सर्किट जो है it is series RL circuit. ये सर्किट कौन सा है? सीरीज आरएल सर्किट है। और सीरीज आरएल सर्किट में जो अप्लाइड वोल्टेज होती है उसके लिए हम सिनेरियो कुछ ऐसा लिखते हैं, V M R square plus V M L square. ये आप सभी को पता होगा, ठीक है। कुल मिलाकर के आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं, V square is equals to V M R square plus V M L square. और ये बात ध्यान में रखिएगा कि इस वोल्टेज को, मैक्सिमम वैल्यू को हम कांस्टेंट मान करके चलते हैं, ठीक है। पीक वैल्यू हमेशा कांस्टेंट होगी। तो अगर ये कांस्टेंट है या फिर ये rms value है तो वो भी कांस्टेंट मान करके चलिए। तो अगर ये कांस्टेंट है तो इन दोनों का सम जो है वो भी कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर इनमें से कोई भी एक इंक्रीज हो रहा है तो फिर दूसरा वाला डिक्रीज होना चाहिए, ठीक है। और अगर ये डिक्रीज हो रहा है तो ये इंक्रीज होना चाहिए, ठीक है। ये बात ध्यान में रखिएगा। तो दोनों में से एक सिचुएशन फॉलो करेगी और जिसके ऊपर पोटेंशियल ड्रॉप ज्यादा होगा उसका इफेक्ट ज्यादा हो जाएगा, जिसका पोटेंशियल ड्रॉप कम होगा उसका इफेक्ट भी कम हो जाएगा, ठीक है।
चलिए तो काम करना चालू करते हैं कि किसका पोटेंशियल ड्रॉप ज़्यादा होगा। तो वो क्या बोल रहा है, पहले तो ये समझिए इंडक्टिंग कॉइल है, इसके अक्रॉस वी एम एल की वैल्यू क्या होगी। तो हमने बोला अगर हम वी एम एल को समझते हैं तो V M L is equals to current into resistance, और इनके रेजिस्टेंस को हम रिएक्टेंस बोलते हैं, है ना, इंडक्टिव रिएक्टेंस बोलते हैं, आप सभी को पता होगा। एक्सएल से रिप्रेजेंट किया जाता है। और एक्सएल है क्या exactly? XL is equals to omega L, and what is omega? Omega is two pi F and L, ठीक है। तो आप ये समझिए कि किसी भी कॉइल के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो डिपेंड कर रहा है एल के ऊपर और फ्रीक्वेंसी के ऊपर। आप सोर्स को चेंज नहीं कर रहे, उसके फ्रीक्वेंसी को चेंज नहीं कर रहे, तो फिर ये फ्रीक्वेंसी पे इस समय इंडिपेंडेंट है, मतलब फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं हो रही, फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है, तो छोड़ो उस पार्ट को। वो क्या बोल रहा है, वो आयरन रॉड को इंसर्ट कर रहा है, ये समझिएगा। कॉइल में, किसी कॉइल के अंदर जैसे ही आप किसी आयरन रॉड को इंसर्ट कर देते हैं, उसका एल, उसका इंडक्टेंस चेंज हो जाता है। कैसे चेंज हो जाता है उसका रीज़न हम देख सकते हैं। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, किसी भी कॉइल के लिए जो इंडक्टेंस की वैल्यू होती है, कोएफिशिएंट ऑफ एल, अ, इंडक्टेंस होता है, उसका फॉर्मूला होता है mu naught N square pi R divided by two. ये ध्यान में रखिए। और अगर मैं यही इंडक्टेंस की बात करूं किसी मीडियम में, तो मीडियम के अंदर it will be mu naught into mu R N square pi R divided by two. तो ये समझिएगा, जैसे ही आप आयरन की रॉड इसमें प्लेस करते हैं, आयरन की रॉड इसमें डाल देते हैं, एक और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो जाता है म्यू आर से, है ना। इसका जो इंडक्टेंस है वो म्यू आर टाइम्स इंक्रीज हो जाता है। तो अगर मैं ये वैक्यूम में बोल देता हूँ या एयर में एल नॉट डिफाइंड कर रहा हूँ, तो मीडियम में आयरन रॉड को प्लेस करने पर it will be mu R into L, है ना, mu R time, mu R times increase हो जा रहा है। और ये बात ध्यान में रखो बच्चों, iron is a ferromagnetic material. Iron क्या है? एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है। आ, आ, एक मिनट, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का म्यू आर जो है that is much more higher than one. आप देखेंगे 600 800 के आसपास होगा आयरन का अगर आप देखेंगे तो, ठीक है। तो सोचिए इनिशियली जिसका इंडक्टेंस लेट सपोज करो 2 मिली हेनरी था एयर के अंदर, सपोज कर लेते हैं 2 मिली हेनरी था, और जैसे ही आपने आयरन रॉड को प्लेस किया, और आयरन रॉड के लिए मैं मान लेता हूँ it is 500, value of mu R is 500, तो ये 500 टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, ये 500 टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, so it will be 1000 milli henry.
ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के एल इंक्रीज हो जा रहा है, मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि एल इंक्रीज हो जा रहा है, है ना। और अगर एल इंक्रीज हो रहा है तो वी एम एल भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और अगर वी एम एल इंक्रीज हो रहा है, अगर वी एम एल वाला पार्ट इंक्रीज हो रहा है तो फिर वी एम आर को डिक्रीज होना पड़ेगा। बात समझ रहे हैं? तो हमने बोला आयरन रॉड को इंसर्ट किया, आयरन रॉड को इंसर्ट करते ही एल की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। एल की वैल्यू इंक्रीज होते ही वी एम एल भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। Potential drop across the inductor will increase, और अगर ये इंक्रीज हुआ तो इसका इंपैक्ट वी एम आर पे पड़ेगा, मतलब बल्ब पे पड़ेगा। बल्ब के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप डिक्रीज हो जाएगा, और अगर ये डिक्रीज हो गया इसका मतलब बल्ब का ग्लो भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। बात समझ में आई? तो आपको लिखना बस इतना ही है कि since the potential drop across the inductor increases, the potential drop across the bulb will decrease. That shows that the glow of bulb will reduce or decrease with time. Okay, चलिए उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। सिंपल सा पार्ट था, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे और आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Have a good day and take care.